नमस्कार, मैं हूं ऋचा शर्मा और आप देख रहे हैं News4nation. बिहार में मौसम ने करवट बदल ली है, मौसम का मिजाज बदल चुका है और आसमान में काले काले बादल नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि कुछ ही जल्द अब आसमान से बारिश होने वाली है। इसके पहले भी कई ऐसे ज़िले हैं जहां पर भारी बारिश हो-, हुई है और जब से मानसून की एंट्री हुई है तब से बिहार में जो बारिश का सिलसिला है वो लगातार जारी है। कई दिनों से बारिश हो रही है और इसके साथ मौसम विभाग भी लगातार अलर्ट पर ही रख रहा है। एक बार फिर से मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है और बिहार के ऐसे 11 जिले हैं जहां पर अलर्ट जारी किया गया है। ये ऐसे जिले हैं जो उत्तरी बिहार से आते हैं और नेपाल से सटे इलाके यानी कि तराई वाले क्षेत्र हैं। और इसी बीच हमने आपको कई खबरें दिखाई जहां पर ये साफ तौर पर देखा जा रहा था कि कैसे जो बाढ़ का पानी है वो बिहार के कई इलाकों में प्रवेश कर चुका है। कई ऐसे गाँव हैं जो बाढ़ के पानी में डूब भी गए हैं और जो स्थितियां हैं वो बिल्कुल भी नाजुक बनी हुई है। इस बीच एक बार फिर से मौसम विभाग ने भयानक अलर्ट जारी किया है। बहत्तर घंटे का ये अलर्ट जारी किया गया है और इसके साथ ही जो ज़िले हैं वो उत्तर पूर्वी बिहार से बसे ज़िले जैसे कि सुपौल है, अररिया, सहरसा, मधुबनी, पूर्णिया, किशनगंज, मधेपुरा, सीतामढ़ी, दरभंगा, समस्तीपुर और कटिहार में मूसलाधार बारिश होने की आशंका और आकाशीय बिजली की भी आशंका जताई गई है। मौसम विभाग ने ये अलर्ट 32 घंटे के लिए जारी किया है। किशनगंज और सुपौल में भारी बारिश से जनजीवन पर भी काफी असर पड़ रहा है। इसके साथ मौसम विभाग की तरफ से ये अलर्ट जारी किया गया है और साथ में आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से ये अपील भी की गई है कि ऐसे घड़ी में सब अपने घर में रहें क्योंकि खुद की सतर्कता अपने हाथ में है। इसके साथ आपको हम दिखा दें कि जो बादल हैं वो बिल्कुल काले पड़े हैं, इसके साथ जो हवाएं हैं वो काफ़ी तेज चल रही है, तो मौसम का जो मिजाज है वो बदल गया है। मानसून पीरियड चल रहा है बिहार में और जिस हिसाब से बारिश हो रही है, नेपाल में जिस तरह से बारिश हो रही है उसका सीधा असर बिहार के कई इलाकों में जो तराई वाले क्षेत्र हैं वहां पर देखा जा सकता है। इसके साथ कई ऐसी नदियां हैं जो उफान पर है, गंगा के जलस्तर में भी वृद्धि हो गई है। और इसके साथ आपको बता दें कि जो गंगा का पानी है वो लगातार बढ़ रहा है, जो क्रॉस जो डेंजर जोन होता है उसको क्रॉस कर चुका है इसका जलस्तर। इसके साथ हर घंटे जो है वो एक से डेढ़ सेंटीमीटर की बढ़ोतरी हो रही है, यानी कि जो स्थिति है वो काफ़ी भयानक है। इसको लेकर बिहार सरकार भी अलर्ट पे है। आपदा प्रबंधन विभाग की बात की जाए, जल संसाधन विभाग की बात की जाए, एसडीआरएफ, एनडीआरएफ, इन सभी विभागों को तैनात कर दिया गया है, पूरे तरीके से अलर्ट पर रख दिया गया है क्योंकि स्थिति जो है वो काफ़ी गंभीर है। इसी बीच हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं, ये राजधानी पटना की तस्वीर है और देखिए आकाश जो आसमान है उसमें कैसे काले काले बादल जो है वो मंडरा रहे हैं। कुछ ही देर में ये बारिश जो है होने वाली है और आसमान में आप सीधे तौर पे नज़ारा देख सकते हैं, ये पटना की तस्वीर है और पटना में भी जो अलर्ट है वो जारी किया गया है। 11 ऐसे ज़िले हैं जहां पर अलर्ट, जिन उन जिन ज़िलों को अलर्ट पर रखा गया। और इसके साथ आपको बता दें कि कई दिनों से बारिश का जो सिलसिला है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा है। यही वजह है कि कई ऐसे इलाके हैं जहां पर बाढ़ का पानी भी घुस चुका है, आम जनजीवन जो है वो अस्त व्यस्त हो गया है, यहाँ तक कि लोगों का रेस्क्यू तक करना पड़ रहा है। जो गंगा से सटे या फिर नेपाल से सटे जो इलाके हैं, तराई वाले क्षेत्र या फिर उत्तर बिहार के जो इलाके हैं, वहाँ पर जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो कहीं ना कहीं चौंकाने वाली हैं, वो कहीं ना कहीं झकझोरने वाली हैं, क्योंकि उसमें साफ तौर पर आप ये समझ पा रहे हैं कि किस तरह से जो बाढ़ का पानी है वो तबाही मचा दिया है। कई ऐसे लोग हैं जो इस त्रासदी को झेल रहे हैं, यहाँ तक कि पलायन तक करना पड़ रहा है। इस वक्त देखिए कितने तेज़ जो हवाएं हैं वो चल रही हैं, कई जगह आंधी तूफान और यहाँ तक कि जो आशंका बताई गई है कि अब वज्रपात की भी समस्या है, क्योंकि कई लोग जो हैं वज्रपात की चपेट में हैं, कई लोगों की मौत भी हो गई। हालांकि सरकार ने मुआवजे का ऐलान तो किया, लेकिन जिस हिसाब से पहली बार ये तस्वीरें सामने आ रही है बिहार से, क्योंकि इससे पहले भी मानसून जब जब आया है बारिश हुई है, लेकिन इस हिसाब से जिस रफ्तार से वज्रपात में लोगों की जानें जा रही है वो कहीं ना कहीं सोचने वाला है। और ऐसे में जो तस्वीरें आ रही हैं वो कहीं ना कहीं झकझोरती नजर आ रही हैं। हालांकि सरकार इसको लेकर अलर्ट पे है, लेकिन जो तेज़ बारिश का जो सिलसिला है वो लगातार जारी है। एक बार फिर से मौसम विभाग की तरफ से बहत्तर घंटे का अलर्ट। और अभी भी राजधानी पटना की बात की जाए तो देखिए कैसे तेज़ हवाएं जो है वो चल रही हैं, आंधी तूफान भी, और इसके साथ जो बादल हैं वो बिल्कुल काले पड़े हुए, यानी कि अब तेज़ बारिश होने वाली है। जिस तरह तरह से मौसम विभाग की तरफ से आशंका जताई गई है कि वज्रपात होगा, ऐसे में आप अपने घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, क्योंकि अभी जो हालात है वो काफ़ी गंभीर बने हुए हैं। एक तरफ कोरोना का काल है, दूसरी तरफ जिस तरह से बारिश हो रही है, कई इलाके जलमग्न हो गए हैं, स्थितियाँ काफ़ी गंभीर है, ऐसे में सतर्कता बरतने की ज़रूरत है। बाकी के अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4nation. नमस्कार।